बहाव की हूँ, मैं कभी किसी का कोई बुरा नहीं सोचती हूँ, मैं कभी किसी से कोई चाहत नहीं रखती हूँ, आप मुझे रूखी सुकी जो भी देते हो मैं खा लेती हूँ मेरा दूद, मेरा गोबर, मेरा मूत्र सब ही तो तुमारे फाइदे के लिए है पर आज मुझे आप सब की जरूत है हिंदू और मुसल्मान दोनों से मैं विंती करके अपनी आप बीती सुनाना चाहती हूँ कुछ लोग जरा से पैसे के लिए मुझे बेच देते हैं और कुछ लोग जरा से पैसे के लिए मुझे खरीद लेती हैं आपके थोड़े थोड़े फाइदे के लिए मुझे कितनी पीड़ा सहन करनी पड़ती है बस वही आपको सुना रही है कुछ लोग चंद पैसों की खातिर मुझे कतल खानों में बेच देते हैं चार दिनों तक मुझे भूका रखा जाता है ताकि मेरा हिमोगलोविन गलकर मास से चिपक जाए फिर मुझे घसीट कर लाया जाता है क्योंकि मैं बेहोस हो जाती मुझ पर बहुत गरम गरम उबलता हुआ पानी डाला जाता है मैं तड़क उठती है मेरा दूद पीने वालों मैं तुम्हे याद करती हूँ मुझे कठोरता से पीटा जाता है ताकि मेरा चमड़ा आसानी से उतारा जासे मेरी दोनों टांगें बांध कर मुझे उल्टा लटका दिया जाता है फिर मेरे बदन से सारा चमड़ा धीरे धीरे करके निकाल लिया जाता है सुनो जीवधारियों अभी भी मैंने प्राण नहीं त्यागे हूँ मैं कातर निगाहों से देखती हूँ शायद इन कसाईयों के मन में मनुश्यता का कोई जन्म हो किन्तु इस समय मुझसे पोशित होने वाला कोई भी मानव मुझे बचाने नहीं आता मेरे चमड़े की चाहत रखने वाले तुष्ट कसाई मेरी जीवित अवस्ता में ही मेरे चमड़ा उतार लेते हैं और तडब तडब कर मैं प्राण त्याग देती हूँ इस पावन और पवित्र भारत भूमी पर क्या ऐसा कोई नहीं है जो धर्म और कानून का पालन करके मेरे प्राण बचाए तुम्हारे दुवारा किये गए क्रूरतम अत्याचारों को सहकर भी मैं तुम्हें श्राप नहीं दे सकती पता है क्यों क्योंकि मैं एक माँ दोस्तों अगर आप गौमाता से प्यार करते हैं और आपने गौमाता का दूद प्यार तो इस मैसिज को शेयर करके थोड़ा बहुत दूद का कर्ज आप भी उतार सकते गौमाता की ये प्यार जन जन तक पहुंचाने के लिए केवल दो मिनिट का समय निकाल कर जादा से जादा इस वीडियो को शेयर करें